ऑल इज़ वेल बच्चों, मैं सुनीता कपूर एक बार हिंदी कक्षा में आप लोगों का फिर से स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम वसंत भाग एक का पाठ चौदह लोकगीत निबंध को पढ़ेंगे। बच्चों, इस पाठ के लेखक भगवत शरण उपाध्याय जी हैं, जिनका जन्म अक्टूबर 1910 में हुआ था। स्थान था बलिया, उत्तर प्रदेश। कार्य से ये लेखक थे। भाषा हिंदी। प्रमुख कृतियाँ कालिदास का भारत, गंगा गोदावरी, सागर की लहरें, विधाएँ, कहानी, नाटक, निबंध। मृत्यु इनकी अगस्त उन्नीस सौ बयासी में हो गई थी। बच्चों, इस निबंध के अंतर्गत संज्ञा, सर्वनाम, लोकगीत का महत्व, प्रकार, लोकगीत और शास्त्रीय संगीत में अंतर, संगीत यंत्रों का प्रयोग, लोकगीत की भाषा, विशेषण आदि को पढ़ेंगे। बच्चों, इस पाठ को पढ़ने से पहले ये बताइए कि क्या आपने पहले कभी लोकगीत सुने हैं या गाए हैं या फिर कहीं इस तरह के प्रोग्राम को होते हुए देखा होगा? यहाँ पर ये गीत गाए जाते हैं, इन पर डांस भी किया जाता है। ज़रूर आपने देखा होगा आपके घरों में या आपके रिश्तेदार के यहाँ पे कोई फंक्शन में जो गाए जाते हैं। छोटा बच्चा होता है, मैरिज होती है, यही हमारे परंपरागत गीत हैं जो सदियों से चले आ रहे हैं। वही तो हमारे लोकगीत हैं, हमारी लोक लोक संस्कृति का अभिन्न हिस्सा जो सदियों से चला आ रहा है। और क्या है, हमारी भारतीय संस्कृति की पहचान है। ये बहुत रंगों में मिलकर बनी है, बहुत रंगों से मिलकर के बने ये बनी हुई है। उन रंगों में अलग अलग प्रकार का संगीत है और हर एक क्षेत्र का संगीत उस क्षेत्र का लोकगीत है। यानी अलग अलग राज्य का, अलग अलग भाषा का ये जो गीत होता है वही लोकगीत कहलाता है। ये हमारे समाज को एकता के सूत्र में यानी बांधने का काम करता है। तो बच्चों, आइए पाठ को स्टार्ट करते हैं। लोकगीत अपनी लोच, ताजगी और लोकप्रियता प्रियता में शास्त्रीय संगीत से भिन्न है। लोकगीत सीधे जनता के संगीत हैं। गांव, घर, नगर की जनता के ये गीत हैं। इनके लिए साधना की जरूरत नहीं होती। त्योहारों और विशेष अवसरों पर ये गाए जाते हैं। मतलब इनके लिए कोई रिहर्सल करने की ज़रूरत नहीं होती है। कोई भी त्यौहार आ जाता है, उस त्यौहार पर ये गाए जाते हैं। कोई विशेष अवसर आ जाता है, जैसे किसी के यहाँ छोटा बेबी आ गया है तो वहाँ पर भी खुशियाँ मनाई जाती है और गीत होने लगता है। किसी के यहाँ पे मैरिज होती है और कुछ महिलाएँ मिल कर के रात के समय ये गीत गाती हैं और रत जगह कहते हैं। पर आजकल इसमें थोड़ा अंतर हो गया है। पहले गाँव के लोग क्या करते थे, यानी गाँव के लोग, गाँव में अभी भी ये गीत इसी प्रकार गाए जाते हैं कुछ महिलाएँ मिल कर के, पर शहर में अब इसका नाम लेडीज़ संगीत के नाम से दे दिया गया है। तो जैसे डीजे वगैरह लग जाते हैं तो थोड़ा अंतर आ गया है। सदा से ये गाए जाते रहें और इनके रचने वाले भी अधिकतर गाँव के होते हैं। स्त्रियों ने भी इनकी रचना में विशेष भाग लिया है। ये गीत बाजों की मदद के बिना ही साधारण, यानी कोई बाजे आजों की ज़रूरत नहीं रहती है, साधारण ढोलक है, झांझ है, बांसुरी है आदि की मदद से गाए जाते हैं। लोकगीत कई प्रकार के होते हैं। इनका एक प्रकार तो बड़ा ही ओजस्वी और सजीव। यहाँ इस देश के आदिवासियों का संगीत है। आदिवासी लोग इन गीतों को बहुत चाव से, बहुत आनंददायक और यानी बहुत खुशी मना के ये गीतों को गाते हैं। मध्य प्रदेश, दक्कन, छोटा नागपुर, गोंड, खांड, ओराव, मुंडा, भील, संथाल आदि जगह ये फैले हुए जिनमें आज भी जीवन नियमों की जकड़ में बंध ना सका, यानी जो उनको कोई नियमों की ज़रूरत नहीं होती है। इनके गीत और नाच अधिकतर साथ साथ और बड़े बड़े दलों में गाए और नाचे जाते हैं। बीस बीस तीस तीस आदमियाँ और औरतें के दल एक साथ एक दूसरे के जवाब में गाते हैं और दिशाएँ गूंज उठती है, जिससे रात को गाँव में फ़सल वगैरह कटती है और फ़सल को यानी उनकी रखवाली उनको करना रहता है, तो किस प्रकार अपना मनोरंजन करते हैं, इसी प्रकार लोकगीत गाते हैं, नाचते हैं और रात के एक एक दो दो बजे तक अपना मनोरंजन करते हैं। वास्तविक लोकगीत देश के गाँव और देहातों में इनका संबंध देहात की जनता से बड़ी जान होती है। इनमें कजरी, बारहमासा, सावन आदि मिर्जापुर, बनारस और उत्तर प्रदेश के पूर्व और बिहार के पश्चिमी जिलों में गाए जाते हैं। बाउल, भतियाल बंगाल के लोकगीत हैं। पंजाब में मैया आदि इसी प्रकार के हीर रांझा, सोहनी महिवाल संबंधी गीत पंजाबी में और ढोलू मारू आदि के गीत राजस्थान में बड़े चाव से गाए जाते हैं। इनकी भाषा के संबंध में कहा जा चुका है कि ये सभी लोकगीत गाँव और इलाकों की बोलियों में गाए जाते हैं। जिस गाँव की जो बोली होती है, जिस इलाके की जो बोली होती है, उसी बोली में ये गीत गाए जाते हैं। और इसी कारण ये बड़े हर्ष कर, क्योंकि एक दूसरे को समझ में आ जाते हैं, क्योंकि उनकी भाषा जो होती है उसी भाषा में गाए जाते हैं, इसलिए समझ में आ जाते हैं, तो ये हर्ष कर और आनंददायक होते हैं। राग तो इन गीतों की आकर्षक होती है। गाने वालों के अनेक समूह इन्हें गाते हुए फिरते हैं। जिन्हें गाना आता है तो घूम घूम कर ये गाते हैं। इन गीतों में अधिकतर रसिक प्रियों और प्रियाओं की बात रहती है। जैसे कोई विदेश में उसका प्रेमी चला गया है और उसके ने बिछड़ गए हैं तो उस प्रकार का भी ये गीत इन इसमें गाए जाते हैं। जैसे परदेसी प्रेमी की और इनसे करुणा और विरह का रस बरसता है है ना? स्त्रियाँ भी इन गीतों में भाग लेती हैं और इन गीतों को बनाती, सृजन करती हैं। जैसे त्योहारों, नदियों में नहाते समय के, नहाने जाते हुए रहा के, विवाह के, जन्म आदि, इन सभी अवसरों के अलग अलग गीत हैं जो स्त्रियाँ गाती हैं। अवसरों पर कुछ आज से ही नहीं, बड़े प्राचीन काल से भी गाती आ रही हैं। एक विशेष बात यह है कि नारियों के गाने साधारणतः अकेले गाए नहीं जाते, वो दल बनाकर गाती हैं। जैसे हमारे यहाँ पे भजन कीर्तन होता है, फिल्मी गानों पे बहुत सारे भजन बना लिए जाते हैं, हैं लोकगीत बना लिए जाते हैं, शादी के जो गीत होते हैं वो फिल्मी गानों पे बना लिए जाते हैं और सब महिलाएँ एक साथ मिलकर के यानी वह गाती हैं। उनमें मेल भी होता है, फिर भी त्योहारों शुभ अवसरों पर ये बहुत ही भले लगते हैं। गाँव और नगरों में गायिकाएँ भी होती हैं जो विवाह, जन्म आदि के अवसरों पर गाने के लिए बुला ली जाती हैं। आजकल ये लोकगीत बहुत कम लोगों को आते हैं और उन्हें अगर गाने गवाना है तो शहर में ये इन्हें लेडीज़ों को बुलाया जाता है, उनको अपने घर पे बुला करके विवाह के, जन्म के अवसरों के ये गाने आकर के गाती हैं। स्त्रियाँ ढोलक की मदद से गाती हैं। घर में ढोलक झांझ मंजीरा बजता है ना शादी वाले घर में, है ना। अधिकतर उनके गाने के साथ साथ नाच का संयोजन भी होता है। अब ढोलक पे जो गीत गाए जाते हैं तो लोकगीत गाए जाते हैं और उसके ऊपर कुछ उठ कर के डांस भी करने लगती हैं, आप लोगों ने देखा होगा। गुजरात का एक प्रकार का दिल्ली गरबा जिसे विशेष विधि से घेरे में घूम घूम कर औरतें गाती हैं। सभी को मालूम है कि गरबा अपने यहाँ पे होता है और यानी लकड़ियाँ बजाते हुए, जिसे हम क्या बोलते हैं, डांडिया, है ना, डांडिया के द्वारा वो गरबा करते हैं और गोल गोल घूमते हैं और उसके भी कई प्रकार के एक्शन करते हैं। इसी प्रकार होली के अवसर पर ब्रज रसिया चलता है जिसे दल के दल में गाते हैं। गांव के गीतों के वास्तव में अनंत प्रकार हैं। गांव में जो गीत होते हैं उसके अनंत प्रकार के होते हैं। जहाँ जीवन इठला इठला कर लहराता है वहाँ भला आनंद के स्रोतों की कमी हो सकती है। जहाँ पे खुशियाँ ही खुशियाँ हों तो किसी प्रकार भी अपना आनंद मना सकते हैं। वहाँ पे कोई नियम नहीं है, कोई कानून नहीं है, जब मर्जी आए वो रात को एक एक दो दो बजे तक गाते रहते हैं। बच्चों, इस पाठ के कुछ नए शब्द इस प्रकार हैं। लोच, लचीलापन, करताल, तालियां, हे, हीन, मन को छूना, प्रभावित करना, सिरजती, बनाती, अहद कर, हर्ष कर, झांझ, एक वाद्य यंत्र जो कांसों की तस्तरी से बना होता है। बच्चों, इस निबंध से यानी लोकगीत में हमें लोक व्यवहार, स्थानीयता, ग्रामीण जीवन की सुंदरता आदि के बारे में पता चलता है कि वो किस प्रकार अपना खुशी मनाते हैं। हमें अलग अलग राज्यों के ग्रामीण जीवन की संस्कृति के बारे में भी पता चलता है और आपस में मिलजुल कर रहने की प्रेरणा मिलती है। थैंक यू बच्चों। Stay home, stay safe.